इस देश में कभी भी किसी गरीब को पांच लाग रुप्या की गारंटी किसे नहीं दी, ये मेरे गरीब परिवारों के लिए ये भाजपास सरकार है, ये मोदी है मेरे प्यारे भाई लोग, हम आज आप लोग के बीच में आया हूँ इस बताने के लिए कि जदी रुवा लोग के हिंदुस्तान के हालत में सुधार लाना है, एक साप सुथरी छवी वाली सरकार बनाना है, तो एक बार भीर हमरा के आप लोग जीता दीजिए, हम रुवा कहते हैं कि हम बहुत कुछ कर के देखा देंगे, मैं साथ महिने सत्ता के स्यासन पर आरुड होने के लिए नहीं माँग रहा हूँ, मैं साथ महिने एक चौकिदार बनने के लिए मांग रहा हूँ, सीरी माने आप लोग का वोट जोदी पाएंगे, समझ रही हो, हाँ हाँ कर देखाएंगे अच्छाब ने हमें तभा टेर आप मुझे बताय भाइयों से मुक्ति चाहिए कि नहीं चाहिए प्रस्टाचार जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए हिंदुस्तान के हर कौने से प्रस्टाचार जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए भाई यो बैवनों मैंने बिड़ा उठाया है अब फिर आए गईला नेता जी बनके बहुर रुपिया देखाए गईला नेता जी मेरा बचन है भारत मा को तेरा शिश नहीं जुकने दूंगा हम मैंने कसम उठाई है मैं देश नहीं बिकने दूंगा मैं देश नहीं जुकने दूंगा साहब ने कहा कि हम ट्रेन के डबे में चाय बेचते थे गुरु हम आपको चाय बेचते हुए तो नहीं देखे हैं लेकिन रेलवे बेचते हुए आपको देख रहे हैं गुरु हम आपको चाय बेचते हुए तो नहीं देखे हैं लेकिन BSNL बेचते हुए देख रहे हैं लेकिन LIC बेचते हुए देख रहे हैं देख रहे हैं लड़की पागल लगती है इसका दिमाग ठीक नहीं है क्या हम पागल लोकत ही उल्टा सिधा इल्याम हमरा पर लगात हो अरे तुमको पता नहीं है कि हम गाओं गाओं में आईसी योजना चलाएंगे कि पुरे हिंदुस्तान की छबी बदल के रख देंगे समझी अच्छा सुनावा तब तब सुनी हम हो इसलिए हम आउश्मान भारत योजना लेकर आये हैं जिससे लोगों पर पढ़ने वाला बोज कम हुआ है ता रहे हैं हम बतावा जल्दी बतावा विर्दा प्यंसर कुड़ाय और अपुड़ी को दी लाएंगे यह काम तब पहले करिया समझ रही हो ना अब तुमको लग करवा विर्दा प्यंसर कुड़ाय और बुठी को दी लाएंगे के हुझ वनकिया नहीं करके देखाएंगे आयो भना जादा से जादा ये मेरा क्या कर लेंगे भई नहीं बताईए क्या कर लेंगे अरे हम तो फकीर आदमी है जोला लेके चल पड़ेंगे जी तुम हमरा बीसा में बहुत ज्यादा जानती हो अरे बड़ा लोग का जानिला ठीक है एक बात हमारा ही सुनो माल लेते हैं बाई कि पिछली बार जब हम चुनाव जीते थे तो कु इसका कारण क्या था तुमको मालूम है ना मालूम ना अब बतावार देखो बाई मैं साथ महने सत्ता के स्यासन पर आरूड होने के लिए नहीं मांग रहा हूं हम पांच बार तो चुनावार गए एक बार टिकट लेने में पांच लाख रुपिया लगता है तब पांच बार में पचीस लाख रुपिया हमारा तो चला गया तो पिछली बार जब हम जीते थे तो अपना वही पैसा वसूल करने में रह गए अब की बार जीता हो हम वाद करते हैं हिंदुस्तान की तस्वीर बदल देंगे समझ रही हो हाँ नखाऊंगा नखाने दूंगा